हेलो भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त लवकेश और ये है आपके सामने बजाज की इलेक्ट्रिक ऑटो। आज की जो वीडियो है वो बेसिकली रहने वाली है, आज हम इसका स्पीड टेस्ट करेंगे, ये कितना भागता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ, हम इसमें दो ही जने हैं, एक ड्राइवर भैया हैं और एक मैं हूँ। दोनों का वेट जो है वो 80 किलो के आसपास है, तो दो ही पैसेंजर हैं टोटल मिला के इसमें। तो चलिए इसे हाईवे की तरफ लेके चलते हैं, वहीं इसका स्पीड टेस्ट होगा। और मैंने भैया को बोल रखा है, ये जिस मोड में सबसे ज़्यादा फास्ट चलता है वही लगा लेना, उसी में हमें टॉप स्पीड चेक करके बतानी है इस स्कूटर की कितनी है, मतलब ऑटो की। भाई मेरे मुंह से स्कूटर निकल जाता है बार बार, क्योंकि मुझे आदत नहीं है ऑटो बोलने की, तो आप देख लेना, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना। बहुत भाई हैं जो पुरानी वीडियो पे है ना, बहुत उल्टा सीधा कमेंट कर रहे थे, ऐसा मत किया करो भाई। तो चलिए अब मैंने ये ज़ीरो करवा दिया है भैया, आपके सामने ये दिख रहा होगा ज़ीरो पे। तो अभी स्टार्ट करते हैं। भैया ने जो भी मोड थे वो लगा लिए हैं और ये डी दिखा रहा है इसमें, तो येलो लाइट ब्लिंक कर रही है, स्टार्ट होता है, स्टार्ट भैया। तो अब स्कूटर स्टार्ट हो चुका है आपके सामने, देखो फाइव। तो इनिशियल जो पावर है ना स्कूटर की वो बहुत अच्छी है। जैसे वो जो स्कूटर है ना आपे पियाजियो का, बिल्कुल वैसे ही है, पैंतालीस तक तो ये वैसे ही भगता है उसी की तरह जो आपे है, बिल्कुल सेम, आपको पता नहीं चलेगा आपे चला रहे हैं या पियाजियो चला रहे हैं, थोड़ा सा ही डिफरेंस है। इसकी जो है ना प्लास्टिक क्वालिटी वगैरह वो ज़्यादा अच्छी है उससे, बस ये डिफरेंस है हैंडल वगैरह की जो है, और थकान नहीं होती इस स्कूटर में। तो ये चालीस पहुंच गए आपके सामने, और वो डी वाली लाइट है ना ब्लिंक कर रही होगी, आप देख रहे हैं। अभी ये फोर्टी वन तक ही अचीव करी है इसने जो स्पीड है, अभी ये इकतालीस चालीस पर ही रहेगा। अभी भैया बता रहे थे कि ये जो है ना सत्तर तक पहुंच जाता है, मुझे हंसी आ गई। मैंने कि यार कंपनी पैंतालीस किलोमीटर की रेंज क्लेम कर रही है तो ये सत्तर कैसे पहुंच जाएगा। फिर भैया पता कुछ बटन दबाते हैं, फिर भैया इसे है ना फिर भी सत्तर नहीं तो काफ़ी अच्छी स्पीड मतलब पहुंचा देते हैं। अब देखना बयालीस, तैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, इक्यावन, बावन, तिरपन, तिरपन, चौवन, जो टॉप स्पीड इसकी निकल के आई थी ना वो चौवन किलोमीटर, मतलब फिफ्टी फोर किलोमीटर पर आवर की निकल के आई है भाई इसकी जो टॉप स्पीड है। तो काफ़ी अच्छी स्पीड है। बजाज तो सिर्फ फोर्टी फाइव किलोमीटर की क्लेम कर रहा है, तो उसने सही स्पीड बताई है, जो है वही बताई है। इस टॉप स्पीड के मामले में स्कूटर अच्छा है, आपे से थोड़ा सा अच्छा है भाई, मैं मानता हूँ। आपे भी अच्छा है, ये भी अच्छा है। ये वो, ये वो बीस है तो ये इक्कीस है, मतलब ये बात है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, बाय, जय हिंद।